सब्सक्राइब करिए JobIndex को ताकि आपको गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Gratuity कैसे कैलकुलेट करते हैं, Gratuity क्या होता है, Gratuity को सिंपल पाँच पॉइंट में हम डिस्कस कर लेंगे। तो अगर आप Indian Army पे आपका सर्विस टेन्योर पूरा हो चुका है, रिटायरमेंट की तरफ सोच रहे हो या ज्वाइन करने वाले हो, तो आपको पता होना चाहिए आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो Gratuity Pay क्या मिलती है Indian Army में, ये इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, Gratuity होती क्या है। अगर आप पाँच साल सर्व कर लेते हो आर्मी में तो आपको सरकार एक थैंकफुल पे देती है, यानी सरकार आपसे बोलती है थैंक्स, आपने जो सर्विस हमको प्रोवाइड करी, आप पंद्रह साल सर्व करो, बीस साल सर्व करो, उसके हिसाब से आपकी Gratuity का पैसा बढ़ता रहता है। तो Gratuity एक थैंकिंग पे है कि यार आपने देश के लिए अपना इतना टाइम पंद्रह साल आपने लगाए और कठोर दिन रात आपने देश की सेवा करी, ड्यूटी करी, तो आपको एक Gratuity नाम का थैंकिंग पे सरकार की तरफ से दिया जाता है जब आप सर्विस छोड़ रहे होते हो किसी भी कारण से, चाहे वॉलंटरी रिटायरमेंट, चाहे कोई कंपैशनेट ग्राउंड पे घर में कोई प्रॉब्लम हो गई है उस कारण से, या पूरा आपका सर्विस पूरा हो चुका है, अब आप रिटायर कर रहे हो। तो सबसे पहला पॉइंट कवर हो गया। पॉइंट नंबर टू है कि इसमें आपको ऐसा नहीं है कि तीन साल की सर्विस कर दी, अब मैं छोड़ रहा हूँ तो मेरे को Gratuity का पैसा मिलेगा, ऐसा नहीं है। ये केस टू केस डिपेंड करता है कि आपकी सर्विस क्या है, आप किन कारणों से छोड़ रहे हो। ऐसा भी नहीं है कि छठे साल अगर आप छोड़ना चाह रहे हो तो आप Gratuity मिलेगी ही मिलेगी। डिपेंड करता है आप किन कारणों के साथ छोड़ना चाह रहे हो, आपका कैसा, आपका मतलब पूरा आर्मी पे डिपेंड करता है, मैं बता नहीं सकता इस बात को। तो मिनिमम इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, पाँच साल की आपको सर्विस करनी पड़ेगी तो आपको Gratuity Pay मिलता है। इसमें टोटल सर्विस मंथ कैलकुलेट करे जाते हैं कि आपने कितने महीने जॉब करी है, कितने सर्विस मंथ जॉब करी है। वह फॉर्मूला होता है, आपके सर्विस मंथ को निकाल लेगा एक बार, फिर आपके सर्विस मंथ से कितना अमाउंट आपका बन रहा है उसको डिस्कस, उसको मल्टीप्लाई करके आपको दे देगा। तो टोटल सर्विस मंथ्स कैसे निकालेंगे? सपोज़ आपने पंद्रह साल सर्विस करी, मैं मान के चल रहा हूँ, और पंद्रह साल बाद छोड़ रहे हो, क्योंकि मोस्टली ऐसे ही करते हैं। तो पंद्रह साल की टोटल सर्विस हो गई, प्लस पाँच का वेटेज लगता है इस पर, वेटेज का एक फॉर्मूला है plus five divide by two. तो इसको करेंगे तो कितना आएगा, सिंपल मैथ्स है, टेन आएगा, टेन। तो टेन आ जाएगा आपका टोटल सर्विस मंथ्स।
तो टेन अगर आपका टोटल सर्विस मंथ्स आ गया, यहाँ पर हम लिख लेते हैं पॉइंट नंबर टू में हमें मिला टोटल सर्विस मंथ टेन। अब इसकी अमाउंट आपकी कैसे कैलकुलेट होगी Gratuity की, उसके लिए जो फॉर्मूला है, जब आप छोड़ रहे हो पंद्रह साल बाद, वह वहाँ पर आपकी बेसिक पे कितनी है, एमएसपी कितनी है, क्लासिफिकेशन पे कितनी है और टेक्निकल पे है या नहीं है, और डीए कितना मिलता है, ये पूरा जोड़ के आपका अमाउंट आ जाएगा। तो जब आप रिटायर कर रहे हो, पेंशन ले रहे हो, उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। अगर आप कम्यूटेशन करा रहे हो अपनी पेंशन का तो उस पर भी वीडियो बनाई है, आप वो भी देख सकते हो। तो आप बेसिक पे आपकी मान के चलो फोर्टी फाइव थाउजेंड है, प्लस एमएसपी उस पर फिफ्टी टू हंड्रेड मान लो, पचास हज़ार के लगभग हो गया। क्लास पे आपको पाँच सौ रुपये मिलता है, टेक्निकल पे आपकी नहीं है मान लो, टेक्निकल पे आपकी बिल्कुल नहीं, क्लास पे पाँच सौ रुपये मिलता है, तो आपको कितना हो गया, पचास हज़ार हो गया, प्लस डीए उस पर थर्टी वन परसेंट आज का चल रहा है, तो थर्टी वन परसेंट के अकॉर्डिंग अगर पचास हज़ार पे मान के चलूँगा मैं उस समय तो कितना होगा, मान लो आपको दस हज़ार डीए का पैसा मिल रहा है, तो टोटल हो गया sixty thousand rupees. Sixty thousand आपकी टोटल अमाउंट मान लो रफली, सिक्सटी थाउजेंड इंटू टेन कर दोगे तो छः लाख हो जाएगा। तो आपको कितना Gratuity सरकार से मिलेगा, छः लाख रुपए। अगर आप पंद्रह साल की जगह तीस साल बाद छोड़ रहे हो सर्विस करके पूरा, तो तीस प्लस फाइव बाई टू करोगे, थर्टी फाइव बाई टू कितना हो जाएगा, सत्रह के आसपास हो जाएगा। तो इसमें सिक्स सिक्स और ये भी बेसिक भी बढ़ जाएगी, तीस साल बाद कर रहे हो तो बेसिक इतनी थोड़ी रहेगी, तो आपका Gratuity का पैसा और बढ़ जाएगा। तो आपको इस फॉर्मूले से समझ में आया होगा कैसे आपकी Gratuity बढ़ती है। इसमें एक रूल माना जाता है कि आप जितनी भी सर्विस कर लो, ऐसा होगा फिर इस, इस फॉर्मूले का एक ड्रॉबैक है। ड्रॉबैक क्या है, एक इसमें टेक्निकल जो इसमें स्मार्टनेस डाली है सरकार ने, वो डाली है कि मैक्सिमम आप बीस लाख रुपए तक की Gratuity ले सकते हो, बीस लाख से ज़्यादा की Gratuity नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि यार अगर मान लो आप कोई बड़े ऑफिसर हो, सीनियर ऑफिसर है जिनकी बेसिक बहुत ज़्यादा है, फिर ये सब मिलाएंगे और प्लस ये सब मिलाने के बाद ही दो लाख हो जाएगा, दो लाख हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। उनकी बेसिक ये सब मिलाएंगे किसी ऑफिसर की जिसने तीस साल की सर्विस कर रहा है कोई ऑफिसर, दो लाख हो गया। ऑफिसर छोड़ो, कोई सोल्जर हो गया जो ऑनररी रैंक पे जा रखा है, या जेसीओ हो गया कोई जिसने जिसकी एक डेढ़ लाख हो गई, फिर उसकी सर्विस मंथ तीस साल हो गए, तो ये करते करते साठ लाख तो ऐसे ही हो गया, दो लाख इंटू तीन, तो साठ लाख का Gratuity थोड़ी देगी सरकार आपको। तो ये सीलिंग है कि मैक्सिमम बीस लाख तक की Gratuity आपको मिलेगी। लास्ट में एक और चीज़ है कि अगर आपसे सरकार Gratuity का आपको कुछ पैसा दे रही है, मान लो छः लाख रुपए दे रही है, तो आपसे एक वन टाइम कंट्रीब्यूशन लेती है आर्मी। क्यों लेती है? Ex serviceman health scheme, centralised health scheme E C H S में आपको कभी रिटायरमेंट के बाद कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी सर्जरी करानी है आपकी या आपके डिपेंडेंट्स की, ये बच्चों की जो 25 साल से छोटे हैं, पेरेंट्स की, वाइफ की, तो वो सब आप फ्री में करा सकते हो। उसके लिए आपको एक वन टाइम कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है, फीस नहीं है, एक कंट्रीब्यूशन है जो आप पे लगा दी जाती है। अगर आप अदर रैंक्स में हो तो तीस हज़ार की है, जेसीओ में है तो लगभग सिक्सटी सेवन थाउजेंड है, अब ये थोड़ा चेंज भी हो गया होगा। ऑफिसर्स में है तो लगभग एक लाख बीस हज़ार के आसपास है। ये आपको एक कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है कि हाँ मैं लाइफ टाइम अब इसके बाद आपका E C H S service avail कर सकता हूँ। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।